इस समय अगर करी पत्ता में ग्रोथ स्टार्ट हो गई है तो इस समय कुछ और फर्टिलाइज़र अगर आप करी पत्ता के पौधे पर डालते हैं तो आने वाले समय में ये प्लांट की ग्रोथ भी और भी अच्छी तरह से होगी और बिल्कुल ये प्लांट जंगल जैसे घने हो जाएँगे। तो वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक पर। आज के इस वीडियो फिर से करी पत्ता के प्लांट पर है कि अगर आपके करी पत्ता के प्लांट में कुछ ग्रोथ दिखने लगी है तो इस समय कुछ और फर्टिलाइज़र इसमें ऐड कर सकते हैं ताकि आने वाले सीज़न में इसमें अच्छी ग्रोथ ले सकें। और इसमें कुछ और इस समय काम जो आपको करी पत्ता के प्लांट पर करनी चाहिए। तो चलिए जानते हैं वो कौन से काम है और कौन से तीन फर्टिलाइज़र जो आपको डालना इसमें बहुत ही ज़रूरी है। तो इस समय आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, करी पत्ता की ग्रोथ भी अच्छी तरह से हो रही है और इसमें पत्ते भी नए नए निकलने शुरू हो गए हैं। तो कुछ और काम जो आपको इस समय करी पत्ता के प्लांट पर करने चाहिए। तो सबसे पहले ये देखिए, ये वही प्लांट है जिस पर जनवरी लास्ट में इस पर प्रूनिंग की थी और बीच में इसे मैं गमले से हटाकर बाल्टी में शिफ्ट कर दी थी। और पूरे यानी कि एक डेढ़ मंथ बाद आपको, एक मंथ बाद इसका अपडेट मैं दिखा रही हूँ। इसमें आप देख सकते हैं नए नए पत्ते और नए नए सूट्स निकलने शुरू हो गई है। यानी कि प्रूनिंग के बाद आ, आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं। लेकिन ग्रोथ के साथ साथ एक प्रॉब्लम इस समय देखे जाते हैं। इस समय आप देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ जिस तरह से ब्रांच की डेवलप होती है उस तरह से बीच बीच में आपको इस तरह के फ्लावर भी इसमें बनते दिखते हैं। इस तरह के ये देखिए बीच में आपको मैं क्लियर दिखाती हूँ। ये देखिए सभी ब्रांच पर इस तरह के सीड आपको बनते दिखेंगे। तो आप क्या करनी है, इस यहाँ से आपको पिंचिंग करके सभी सीड को आपको हटा देनी है, क्योंकि अगर ये ये नहीं हटाते हैं तो इसकी ग्रोथ भी थोड़े से स्लो हो जाती है। और ग्रोथ के साथ साथ इस तरह के सीड हर ब्रांच पर आपको देखे जाएँगे। तो आप थोड़े थोड़े इस समय आप कैंची सीजर के मदद से, अगर आपके पास बड़े प्लांट है तो इस समय थोड़े थोड़े सभी पत्तों में आपको प्रूनिंग कर देनी है। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर भी यानी कि पूरे पत्ते की ग्रोथ हो रही है, लेकिन ये सीड भी इस समय बन रहे हैं। तो इन सीडों को आपको समय समय पर हटाते रहनी है।
देख सकते हैं सभी जितने सारे ब्रांच निकले हैं, सभी ब्रांच पर ये सीड पॉड बनते दिख रहे हैं, यानी कि ग्रोथ के साथ साथ ये सीड पॉड भी इसमें बनते दिख रहे हैं। तो इन सीड पॉड को आपको हटाना बहुत ही ज़रूरी है। ये देख सकते हैं कितने सारे इसमें भी सीड बन रहे थे, यानी कि आपको थोड़े-थोड़े इस समय भी आपको करी पत्ता के प्लांट में पिंच करनी है। जब ये काम आप कर लें तो इस समय तीन फर्टिलाइज़र आपको इस समय यूज करनी है। फर्टिलाइज़र में आप देख सकते हैं ये वर्मी कंपोस्ट ले रखी हूँ और थोड़े से माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो आपके पास अवेलेबल है मैं यूज कर रही हूँ ये माही गोल्ड, जिसमें बहुत सारे इस, इसके फ़ायदे देखे जाते हैं। इसका यूज आप सीडलिंग ग्रोथ में, आप ब्रांच डेवलप में, बेटर ब्रांच डेवलप में, इसके यूज़ से बहुत सारे फ़ायदे आपको प्लांट पर दिखेंगे। तो करीब दो मुट्ठी के करीब वर्मी कंपोस्ट ले रखी हूँ और एक मुट्ठी के करीब ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और थोड़े से नीम खली। और बस इस फर्टिलाइज़र को आप कम से कम पंद्रह-पंद्रह दिन के अंतराल पर करी पत्ता के प्लांट में डाल सकते हैं। और जब भी आप इस फर्टिलाइज़र को डालते हैं तो कोशिश करें एक दिन पहले इसकी मिट्टी को थोड़े से सुखा लें। फर्टिलाइज़र डालने के पहले सबसे पहले आपको थोड़े से मिट्टी की अच्छी तरह से गुड़ाई कर लेनी है और चारों तरफ से आपको रूट से हटाकर आपको इस फर्टिलाइज़र को करी पत्ता के प्लांट में डाल सकते हैं। ये देख सकते हैं धनिया पत्ता के पिछले वाले भाग को मैं लगा दी थी और ये धनिया पत्ता बिल्कुल ग्रो हो गए हैं। तो अच्छी तरह से गुड़ाई करके ये फर्टिलाइज़र को मिक्स करके सभी करी पत्ता के प्लांट में डाल सकते हैं, चाहे ज़मीन में हो चाहे गमले में हो। सभी में इस फर्टिलाइज़र को मिक्स फर्टिलाइज़र का यूज कर सकते हैं। पंद्रह दिन में इस फर्टिलाइज़र का यूज करते रहें तो आपके करी पत्ता की ग्रोथ भी दुगनी तेज़ी से बढ़ेगी। जो सूखे हुए बिल्कुल डेड हो चुके हैं करी पत्ता, उसमें भी आप इस फर्टिलाइज़र को यूज करते हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पर ऐसे ही और एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।